So hey guys welcome back to your channel Trading University. So guys एक और बेहतरीन ipo का review मैं आज लेके आ चुका हूं। गाइस आज हम बात करेंगे gopal snacks limited ipo के बारे में। कंपनी नमकीन बनाती है भले ही, बट कंपनी का कितना तगड़ा बिजनेस मॉडल है, सारी ए टू जेड सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। फाइनेंशियल्स की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, कंपनी इंकॉर्पोरेट कब हुई थी, कंपनी के कितने टाइप के बिजनेस मॉडल्स है, सारी ए टू जेड चीजों के बारे में बात करेंगे। So guys without wasting any time सीधा चलते हैं ipo के ऊपर। ipo के बारे में ब्रीफ एनालिसिस करते हैं। सो गाइस जैसे कि आपको पता है हमारी कंपनी आज की रहने वाली है gopal snacks limited के बारे में। कंपनी कर, करती है क्या, पहले उस पर स्टार्ट करते हैं, इंकॉर्पोरेट कब हुई थी उस पर बात करते हैं। So the company was incorporated in 1999। एक गुजरात की कंपनी है, गुजरात में ही इनकॉर्पोरेट हुई थी, गुजरात में ही इसके मेन ऑपरेशंस बेस्ड हैं। 1999 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। कंपनी के गाइस तीन प्रोडक्ट सेगमेंट्स है, थ्री प्रोडक्ट सेगमेंट्स में कंपनी काम करती है। जो पहला कंपनी का सेगमेंट है वो एथनिक स्नैक्स का। एथनिक से मेरा मतलब है देसी स्नैक्स जो होते हैं आपके, ठीक है, जो आपके देसी स्नैक्स होते हैं जिसमें चकली ये सब आ जाता है। अगर मैं गुजराती की बात करूं सो 49.47% शेयर ऑफ रेवेन्यू आपका एथनिक स्नैक्स से आता है, जो आपके देसी स्नैक्स होते हैं। जो आपके वेस्टर्न स्नैक्स हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं अप्रॉक्सीमेटली 29.42% ऑफ द रेवेन्यू। और अगर मैं एक और जो थर्ड प्रोडक्ट सेगमेंट है उसकी बात करूं गाइस, जो उसका थर्ड प्रोडक्ट सेगमेंट रहने वाला है वो स्वीट्स का रहता है, मसाला रहता है, उसमें फ्लावर जो आपका you know बेसन वगैरह हो गया, बेसन वगैरह भी कंपनी सेल करती है, मिठाई भी बेचती है और डिफरेंट टाइप्स के गुजराती मसाले और टाइप के मसाले भी कंपनी बेचती है। सो पहला प्रोडक्ट सेगमेंट कंपनी का हो गया एथनिक स्वीट्स का, सेकंड प्रोडक्ट सेगमेंट कंपनी का हो गया वेस्टर्न स्वीट्स का, और जो थर्ड प्रोडक्ट सेगमेंट है कंपनी का, जो हम उसके बारे में बात कर ली कि स्वीट्स, मसाला और बेसन वगैरह जो बेचती है। पहली बात तो गाइस आपको ये पता होनी चाहिए कि जो हमारी कंपनी है gopal snacks limited, उसके 84 प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, 84 प्रोडक्ट्स हैं उसके। जब मैं एथनिक स्नैक्स को कंबाइन करता हूं, मैं वेस्टर्न स्नैक्स को और जो मेरी थर्ड कैटेगरी उसको कंबाइन कर लेता हूं, तो तीनों के मिला के अप्रॉक्सीमेटली 84 प्रोडक्ट्स हैं। सो गाइज आई होप आपको बेसिक डिटेल्स कंपनी के ऊपर क्लियर हो गई होंगी। सो गाइज अब चलते हैं जरा नेक्स्ट स्लाइड पे, थोड़ा फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करते हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे हैं। सो गाइज अगर मैं एसेट्स से स्टार्ट करूं कि कंपनी के एसेट्स कैसे हैं, सो 2021 में 342 करोड़ के कंपनी के एसेट्स थे, और अगर मैं 2022 की बात करूं तो आपको एक राइज देखने को मिला था, 400 करोड़ की कंपनी के एसेट्स थे दो, 2022 में। 31 मार्च 2023 में 461 करोड़ के कंपनी के एसेट्स थे। 30 सितंबर 2023 में 434.5 करोड़ की कंपनी के एसेट्स थे। अगर मैं गाइस रेवेन्यू की बात करूं कि 2021, 22, 23 में रेवेन्यू कैसा रहा, 2021 का रेवेन्यू 1130 करोड़ का रेवेन्यू था। अगर मैं 2022 की बात करूं तो 1356 करोड़ का रेवेन्यू था कंपनी का। 31 मार्च 2023 की अगर बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली 1400 करोड़, 1398 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। अगर मैं 30 सितंबर 2023 की बात करूं तो कंपनी का जो रेवेन्यू था हमारा वो 678 करोड़ का था। गाइस सारी फिगर्स जितनी भी बोर्ड पे गिवन है, एसेट्स आपकी रेवेन्यू की और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की सारी करोड़ में है। सो गाइस अगर मैं पैट की बात करूं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2021 में आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 21.12 करोड़ था, 2022 में आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 41.54 करोड़ का था।
31 मार्च 2023 में कंपनी का जो पैट था वो 112.37 अप्रॉक्सीमेटली 112 करोड़ का कंपनी का पैट था 31 मार्च 2023 में। 30 सितंबर 2023 में कंपनी का जो पैट था वो 55.57 करोड़ का था approximately. And I hope guys आपको सारे डेटा क्लियर हो गए होंगे फाइनेंशियल्स के। गाइज अब एक काम करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। गाइज आप थोड़ा ना की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के बारे में बात करते हैं। हमने सारी बातें कर ली, कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे, कंपनी इंकॉर्पोरेट कब हुई थी, कंपनी के बिजनेस मॉडल्स कैसे, कंपनी किस सेगमेंट्स में काम करती है। बट गाइज इसमें एक चीज, अ, हम अभी बात करना भूल गए, एक काम करते हैं पहले उसी के बारे में बात कर लेते हैं, सीधा पहले उसी के बारे में बात कर लेते हैं। गाइज आपने, अ, I hope आपको, अ, मेरी ipo की वीडियो पसंद आ रही होंगी। गाइज इसमें हम छोटी सी चीज मिस कर गए थे, कंपनी के 6 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज भी हैं। अब भैया मेरे को एक चीज बताओ, नमकीन बनाती है कंपनी, ठीक है, एथनिक स्नैक्स बनाती है, वेस्टर्न स्नैक्स बनाती है, तो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज तो होंगी इसकी। जो गोपाल कंपनी है वो उसकी 6 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं, जो है gopal namkeen की कंपनी है, जिसमें से 617 डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स भी हैं इनके अक्रॉस इंडिया, 617 डिस्ट्रीब्यूटर्स भी हैं इनके अक्रॉस इंडिया, अगर मैं पैन इंडिया की बात करूं। और इनके जो ऑपरेशंस, अगर मैं गोपाल की बात करूं तो 12 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में इनके ऑपरेशंस बेस्ड हैं। सो गाइस अब कंटिन्यू कर लेते हैं अपने की परफॉर्मेंस इंडिकेटर को। I hope आपको ये छोटा सा जो मैंने एक ऐड की चीज वो क्लियर हो गई होगी। सो गाइस अगर की परफॉर्मेंस इंडिकेटर के बारे में बात करें, जो हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी है, जो हमारा आरओई है वो अप्रॉक्सीमेटली 16.05% का है। हमारा जो आरओसीई है, return on capital employed, it is approximately 20.83%। अगर मैं डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करूं तो 0.08 का डेट टू इक्विटी रेशियो आ रहा, निकल के आ रहा है। अगर मैं प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली 14.43 की प्राइस टू बुक वैल्यू निकल के आ रही है। गाइज अब पीई रेशियो अंडर वैल्यूड, ठीक है, मैं बार बार अपनी ipo की वीडियो बताता हूं, ओवर वैल्यूड है, हर चीज बताता है ये कि ग्रे मार्केट प्रीमियम किस टाइप का हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी स्टॉक से, और जिस सेक्टर में कंपनी आ रही है जो ऑलरेडी वेल एस्टैब्लिश प्लेयर्स हैं उसी सेक्टर के, वो कैसा परफॉर्म कर सकते हैं। सो गाइस अगर मैं प्री ipo पी की बात करूं तो 44.47 का प्री ipo का पीई चल रहा था, पी रेशियो जो चल रहा था। अगर पोस्ट ipo का पी रेशियो की बात करूं तो it is approximately same, almost same है, 44.96 का पोस्ट ipo का पी रेशियो चल रहा था। सो गाइस I hope आपको की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स क्लियर हो गए होंगे। अब जरा थोड़ा इशू साइज के बारे में बात कर लेते हैं। जो कंपनी का इशू साइज है वो 650 करोड़ का है, 650 करोड़ का गाइस ipo है, 650 करोड़ का। एंड गाइस ये पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल रहने वाला है, ओएफएस है पूरा का पूरा, पूरा का मतलब क्या है, 650 करोड़ का ऑफर फॉर सेल है ये। सो गाइस I hope आपको सारा डेटा क्लियर हो गया होगा। अब गाइस थोड़ा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं ipo की, जो हमारे Gopal Snacks limited के बारे में। सो गाइस हमारा ipo ओपन होगा वो 6 मार्च को हमारा ipo ओपन हो जाएगा, और जो क्लोज होगा वो 11 मार्च को हमारा ipo जो है वो क्लोज हो जाएगा। अगर मैं रिफंड्स की बात करूं तो जो रिफंड्स हैं वो 13 मार्च को क्रेडिट हो जाएंगे आपके अकाउंट में। जिन लोगों को शेयर्स मिलेंगे शेयर्स क्रेडिट भी 13 मार्च को ही आ जाएंगे। और गाइस लिस्टिंग की बात करूं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एनएसई बीएसई में 14 मार्च को आपकी लिस्टिंग हो जाएगी। गाइस अगर मैं प्राइस बैंड की बात करूं, आपको पता है 381 से 401 का प्राइस बैंड है, ये हमारा फ्लोर प्राइस है, तीन, चार सौ एक हमारा कट ऑफ प्राइस, या हम इसको कैप प्राइस भी बोलते हैं, ठीक है। 381 से लेके 401 की प्राइस रेंज, प्राइस बैंड लेने वाला है, प्राइस रेंज कह लो आप। एक लॉट में गाइस इसके 37 शेयर्स हैं एक लॉट में। रिटेल कैटेगरी मिनिमम की एक लॉट की इन्वेस्टमेंट का जो वैल्यू है वो, अ, 14,800।
थर्टी सेवन है। और आपको पता है वैल्यू कैसे कैलकुलेट होती है, चार सौ एक इंटू थर्टी सेवन जब कर दोगे तो आपको एक लॉट की मिनिमम इन्वेस्टमेंट मिल जाएगी। अगर मैं रिटेल कैटेगरी में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो तेरह लॉट की रहने वाली है, जिसकी value one lakh ninety two thousand eight hundred eighty one की निकल के आ रही है। Small H N I category में बात करूं तो जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है चौदह लॉट की होती है, और ये डेटा हमेशा फिक्स्ड रहता है। जो लॉट साइजेस की बात करूं two lakh seven thousand seven hundred and eighty. Small H N I category में अगर मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की बात करूं मैं तो सिक्सटी सेवन लॉट्स की रहने वाली है अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है, जिसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली निकल के आ रही है nine lakh ninety four thousand seventy nine. आपको पता है जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट होती है small H N I category की 67 लॉट की, उसमें जब हम एक लॉट ऐड कर देते हैं 68 लॉट्स का, तो हमारी big H N I category की मिनिमम इन्वेस्टमेंट रहती है। और जो लॉट साइज, ये नंबर ऑफ लॉट्स के बेसिस पे हमने डिफरेंशिएट किया retail, small H N I और बिग एच एन आई को, ये डेटा अक्रॉस आई सारे I P O same रहता है, ये स्टैंडर्ड डेटा होता है आपका। गाइज आप फटाफट एक काम करते हैं, जरा GMP के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या ही बेहतरीन इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। सो गाइज अप्रॉक्सीमेटली मैं बात करूँ तो कंपनी का जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है अभी करंटली, जब मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं तो एक सौ बीस रुपए का ग्रे मार्केट प्रीमियम इस कंपनी का चल रहा है, ठीक है। और गाइस बहुत ही बेहतरीन है क्योंकि हमने देखा, हमें पता है कि कट ऑफ प्राइस पे हमेशा कैलकुलेट होता है आपका GMP, तो चार सौ एक का कट ऑफ प्राइस है। मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि परसेंटेज टर्म्स में, परसेंटेज टर्म्स में कितना GMP निकल के आ रहा है, ठीक है। मैंने आपको प्राइस बता दिया। और पीयर कंपैरिजन में कौन सा सबसे बड़ा और वेल एस्टैब्लिश्ड प्लेयर है उसका नाम लिखना है आपको, ठीक है। उसका नाम लिखना है जो सेम बिजनेस में स्नैक्स के, जो एथनिक स्नैक्स, वेस्टर्न स्नैक्स और सेम बिजनेस मॉडल पे काम कर रहा है और वेल एस्टैब्लिश्ड है, हमारी Stock Market में वेल एस्टैब्लिश्ड है और काफी अच्छा, you know, काफी टाइम हो गया उस कंपनी को। मेरे को कमेंट सेक्शन में उस कंपनी का नेम प्लस पी रेशो बताना है आपको, ठीक है। मेरे को पूरा भरोसा है जितनी भी हमारी जनता देख रही है वो नॉलेज पाना चाहती है, अपने आप को इंप्रूव करना चाहती है, तो वो ये छोटा सा जो होमवर्क दिया हमने वो जरूर करेगी। एक सौ बीस रुपए का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है, परसेंटेज हमें बताना है, बट वो नहीं बताओगे चलेगा। बट मेरे को सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों से जानना है कि पीयर कंपैरिजन में जो मार्केट लीडिंग कंपनी है इसी सेक्टर में, उसका नेम क्या है, कितनी पुरानी है और किस पीई रेशो पे अभी वो ट्रेड कर रही है। मेरे को कमेंट सेक्शन में गाइस आप लोग ये जरूर बताना। सो गाइज I hope आपको एक अच्छी एनालिसिस वीडियो हमारे जो Gopal Snacks limited का ipo आ रहा है उसके ऊपर पसंद आई होगी। एक सौ बीस रुपए का बेहतरीन ग्रे मार्केट प्रीमियम इस कंपनी का चल रहा है। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ गाइस इस वीडियो को जरूर शेयर करना, जो ipo में अलॉटमेंट करके पैसा कमाते हैं, जो बिजी रहते हैं, मार्केट्स में एक्टिवली ट्रेड नहीं कर पाते हैं, बट जब भी कोई अच्छा ipo गाइस आता है और उस पर उसका एक अच्छा ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा होता है, तो वो एक लॉट अपने अपने अकाउंट से, अपने हर फैमिली मेंबर के अकाउंट से एक एक लॉट अगर उनको मिल जाता है, एक दो लॉट मिल जाते हैं, तो गाइस उनका अच्छा पैसा बन जाता है। और गाइस इसी बहाने, क्योंकि काफी लोगों की ipo में अलॉटमेंट करना भी, ipo में अलॉटमेंट मिलना भी एक साइड इनकम बन जाती है। क्योंकि गाइस मैं बार बार ये बोलता हूँ कि जो ipo में अलॉटमेंट होती है ना, it is like a you know win और लूज सिचुएशन। अगर आप जीत गए तो आप बहुत अच्छा मोटा कमा लेते हो, पैसे डबल हो भी काफी बार हो जाते हैं आपके। और गाइस जिस टाइप से एक के बाद एक ipo हमारे आते जा रहे हैं, हमने आप लोगों के लिए एक्सिकॉम टेली सिस्टम्स पे वीडियो बनाई थी, हमने प्लैटिनम इंडस्ट्रीज पे बनाई थी, हमारी मुक्का प्रोटीन्स की वीडियो भी आ चुकी थी, हमारी भारत इन्वेट पे भी हमने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। हमने एक के बाद एक के बाद एक सारे अच्छे से ipo आपके लिए एनालाइज करें। सो गाइस हमारी इस वीडियो को बिना लाइक करे मत जाना। So guys please like, share and subscribe to our channel. Thank you for watching all our videos. We will be back with another great video for you guys. Thank you so much for watching. See you guys, bye.